इंसान को दो साल लगते हैं बोलना सीखने के लिए, लेकिन यकीन मानिए पूरी उम्र कम पड़ जाती है ये सीखने के लिए कि क्या नहीं बोलना है। कहते हैं शरीर में जीभ एकमात्र ऐसा अंग है जिसमें हड्डियां नहीं होती, लेकिन ये हड्डियां तुड़वा सकती है। Hello everybody, here I am Sonu Sharma, inspirational speaker, leadership consultant and a corporate trainer. साथियों, आज का वीडियो हर उस हिंदुस्तानी आदमी के लिए है जो बोलना सीखना चाहता है, और हर उस व्यक्ति के लिए है जो ये सीखना चाहता है कि क्या नहीं बोलना है। कहते हैं wise man speak because they have something to say and fool speak because they have to say something. साथियों, बोलना एक राष्ट्रीय बीमारी हो गई है। किसी ट्रेन के डब्बे में आप चले जाइए, किसी चाय वाली टपरी पर आप बैठ जाइए, वहां आपको सारे हिंदुस्तान का गीता ज्ञान मिल जाएगा। लोग देश चलाने से लेकर वो पीएम मोदी साहब को बता देंगे कि देश कैसे चलाना है, सरकार कैसे बनानी है, कैसे गिरानी है, आईपीएल की टीम में किसको लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए, और तो और ज़ेलेंस्की को नाटो पर भरोसा ही नहीं करना चाहिए था। ये सब बातें भी आपको किसी ट्रेन के डब्बे में कहते हुए लोगों से सुनने को मिल जाएंगी। और शादी के बाद विराट कोहली बहुत स्लो हो गया है, ऐसा परम ज्ञान आपको हिंदुस्तान में चाय की पटरी पर मिल जाएगा। अगर इमरान खान इनसे सलाह ले लेते तो शायद उनकी पाकिस्तान की सरकार नहीं गिरती। और मैं आपको बता दूं, ये बाहुबली लोग ट्रेन के डब्बे से उतरने से पहले ही अंबानी अडानी के सारे खानदान के बारे में चर्चा कर जाएंगे। हर आदमी चाहता है कि कोई मेरी सुने। आप अक्सर सुनते होंगे कि लोग बोलते हैं मेरी तो कोई सुनता ही नहीं है। पिता बोलेगा मेरी तो बच्चे सुनते नहीं हैं, बच्चे बोलेंगे हमारी तो पिताजी सुनते नहीं हैं, टीचर बोलेगी कोई स्टूडेंट नहीं सुनता, स्टूडेंट बोलेंगे कोई टीचर हमारी नहीं सुनता। हर आदमी चाहता है कि उसकी कोई सुने, पर वो किसी की सुनना नहीं चाहता, वो सिर्फ सुनाना चाहता है। मैं आपको बता दूं, मेरे पास लोग आते हैं, यस, लोग मेरे पास आते हैं कि sir I want to become a good speaker, how to become a good speaker. हर इंसान इस देश में वक्ता बनना चाहता है, श्रोता नहीं। हर आदमी स्पीकर बनना चाहता है, लिसनर नहीं। और मैं आपको बता दूं, बहुत जबरदस्त बात, सोशल मीडिया पर स्पीकर बनाने वाले कोर्सों की बाढ़ आ रखी है। हर स्पीकर आपको स्पीकर बनाना चाहता है, कोई नहीं सिखाना चाहता how to become a good listener. साथियों, मैं हमेशा से कहता आया हूं, listening is gold, speaking is silver.
दोस्तों, मैं आज आपको बता दूं कि बोलकर इस दुनिया में कोई महान नहीं बना, ना ही सीख सका है। सुनकर ही महान बना जाता है और सीखा जा सकता है। बहुत सारे लोग जब किसी कन्वर्सेशन में बैठते हैं, एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं, तो वो उसको भी एक स्पोर्ट्स की तरह समझने लगते हैं। उनका लगता है कि जो ज़्यादा लंबा बोलता है, ज़्यादा क्लेवर बातें करता है, तेज़ बोलता है, तर्क वितर्क कुतर्क देता है, वो जीत जाता है। ऐसा कर कर आप बातचीत तो जीत जाते हैं साथियों, लेकिन इंसान हार जाते हैं। हम सभी इसी ट्रैप में फंसे हुए हैं। जो ज़्यादा बोलता है, मैं आपको बता दूं, वो हमेशा कम फायदे में रहता है। जी हाँ, जो ज़्यादा बोलता है वो कम फायदे में रहता है, जो कम बोलता है ज़्यादा फायदे में रहता है। The person who speak least benefits the most and the person who speak most benefit the least. क्योंकि जो ज़्यादा बातें करते हैं अक्सर वे अपनी जानकारी से अधिक कह जाते हैं। क्योंकि मूर्ख होना अलग बात है और समझा जाना बिल्कुल अलग। कभी कभी ज्यादा बोलना मौत का कारण बन जाता है। क्या आप ऐसा सोच सकते हैं, क्या आप ऐसा कल्पना कर सकते हैं कि बड़बोलेपन की वजह से आपकी मृत्यु हो सकती है? जी हां, ऐसा ही वाकया हुआ अठारह सौ पच्चीस के अंदर। मैं आपको घटना सुनाना चाहता हूं कि ज्यादा बोलने से कैसे आपकी मृत्यु भी हो सकती है। सन अठारह सौ पच्चीस में निकोलस फर्स्ट रूस के सिंहासन पर बैठे। उनके सिंहासन पर बैठते ही रूस में विद्रोह शुरू हो गया। विद्रोही लोग आधुनिकीकरण की मांग कर रहे थे। वे ये चाहते थे कि रूस में यूरोप के बाकी देशों की तरह उद्योग धंधे लगे, बड़ी बड़ी इमारतें बने। विद्रोह को खत्म करने के लिए निकोलस ने एक विद्रोही नेता थे कोंद्रेती रियरेल को मृत्यु दंड का आदेश दे दिया। विद्रोह खत्म करने के लिए निकोलस ने विद्रोही नेता कोंद्रेती को मृत्यु दंड का आदेश दिया कि इसको फांसी पर लटकाया जाए। कोंद्रेती को फांसी दिए जाने वाले दिन तख्ते पर खड़ा किया गया। बड़ा दिलचस्प सा एक घटना हुई। आप ये घटना सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि ज्यादा बड़बोलापन आदमी की मृत्यु का कारण बन जाता है। कोंद्रेती को फांसी दिए जाने वाले तख्ते पर खड़ा किया गया और फिर नीचे से तख्ता हटा लिया गया, लेकिन कोंद्रेती जैसे ही रस्सी पर झूला, रस्सी टूट गई और वह जमीन पर गिर गया। उस वक्त इस तरह की घटनाएं ईश्वर का इंसाफ माना जाती थी। माना जाता था कि ईश्वर ही नहीं चाहता कि इसको मृत्यु दी जाए। जो व्यक्ति मृत्यु दंड से इस तरह बच जाता था उसे माफ किया जाता था। लेकिन कोंद्रेती जब अपने पैरों पर खड़ा हुआ, गिरते ही जब पैरों पर खड़ा हुआ तो उसे हल्की फुल्की चोट तो लगी थी, पर उसे यकीन था कि अब वो बच गया है। उसने जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करी, इसलिए वो भीड़ से चिल्लाकर बोला कि तुम लोगों ने देखा, रूस वाले कोई भी काम ठीक से नहीं कर सकते, उन्हें तो रस्सी बनाने भी नहीं आती। एक संदेशवाहक तत्काल यह खबर लेकर सम्राट के पास गया कि मृत्यु दंड अब नहीं दिया जा सकता सम्राट, इस निराशजनक खबर से चिंतित होने के बाद निकोलस फर्स्ट विद्रोही नेता कोंद्रेती के माफीनामे पर हस्ताक्षर करने लगे। उनको माफ करना ही था क्योंकि ईश्वर की वजह से ऐसा हो रहा है, ऐसा कहा जाने लगा। लेकिन तभी उन्होंने संदेशवाहक से पूछ लिया कि क्या इस घटना के बाद कोंद्रेती ने कुछ कहा? संदेशवाहक ने सम्राट को जवाब दिया कि सम्राट, वो कह रहा था कि रूस वालों को तो रस्सी बनाने भी नहीं आती। सम्राट ने माफीनामे को फाड़ते हुए कहा, अगर ऐसी बात है तो हम उसकी इस बात को गलत साबित करके दिखा देंगे। अगले दिन कोंद्रेती को दोबारा फांसी के फंदे पर लटकाया गया और इस बार रस्सी नहीं टूटी। साथियों, बड़बोलापन आपकी मृत्यु का कारण बन जाता है। ज्यादा बोलने से कितना बड़ा नुकसान हो सकता है कभी कभी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। हमेशा सबक ले, एक बार बाहर निकल जाने के बाद शब्दों को दोबारा वापस नहीं लौटा सकते। शब्द एक बार बाहर निकले और वापस नहीं आते। कहते हैं कि व्यंग्य के प्रति खास तौर पर सावधान रहें। जब आप किसी पे टोंट मारते हैं, कमेंट करते हैं, तो सावधान रहें, क्योंकि आपके व्यंग्य बाणों से आपको क्षणिक क्षण मात्र संतुष्टि तो मिल सकती है, लेकिन बदले में आपको उनकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ जाती है। लोग अपना नुकसान भूल जाते हैं साथियों, लेकिन अपना अपमान कभी नहीं भूलते। We have blessed साथियों, we have blessed with a very precious gift. Ladies and gentlemen, boys and girls, my friends, the gift of talking, the gift of language, the gift of being able to express our feelings. हमको ईश्वर ने एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है, भाषा का, शब्दों का, अपने आप को एक्सप्रेस कर देने का, इमोशंस बता देने का, आइडिया जाहिर कर देने का। बस एक बात याद रखिए कि जितना आप ज़्यादा बोलते हैं उतना सामने वाले को कम समझा पाते हैं। ये एक ऐसा गणित है जिसको समझने की कोशिश आप मत करिए, सिर्फ इतना ही समझिए कि ज़्यादा बोलने वाले अक्सर कम समझा पाते हैं। When you talk, you only repeat what you already know. आप जब बात करते हैं तो सिर्फ आप रिपीट कर रहे हैं उन चीज़ों को जो आपको पहले से पता है। But if you listen, you may learn something new. अगर आप सुनते हैं तो आपको नई चीजें सीखने का सुअवसर प्राप्त होता है। ऑलवेज अस्यूम, हमेशा ऐसा मान के चलिए कि जब आप सामने वाले से बात कर रहे हैं that the person you are listening to might know something you don't, कि सामने वाले को कुछ ऐसा जरूर पता है जो आपको नहीं पता। अगर आप उसको ध्यान से सुने तो आपको कुछ नई चीजें सीखने को मिलेंगी।
मैं आपको कम बोलने के कुछ फायदे बता देता हूं। दुनिया आपको बोलने के फायदे बताएगी, पूरा सोशल मीडिया आपको बात कैसे करनी है, किस तरीके से करनी है, क्या बढ़िया आप स्पीकर कैसे बन सकते हैं, ये दुनिया आपको फायदे बताने वाली है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि silence के क्या फ़ायदे हैं, चुप रहने के क्या फ़ायदे हैं। silence का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है जानते हैं? कि जब आप सुनते हैं तो सामने वाला इंपॉर्टेंट फील करता है। जी हाँ, जब आप ध्यान से उसको सुनते हैं, आपकी आई कांटेक्ट सामने वाले से बनता है, आपकी बॉडी लैंग्वेज ऐसा उसको फील कराती है कि उसको सुना जा रहा है, उसको इंपॉर्टेंस फील होती है। साथियों, मैं आपको बता रहा हूँ कि सामने वाले को इंपॉर्टेंट फील करा के आप इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उसकी नज़र में। आप चुप रहिए और उसको ध्यान से सुनिए। सुनने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि सामने वाले को इंपॉर्टेंस की फीलिंग होती है कि मुझे ध्यान से कोई सुन रहा है, क्योंकि आज की दुनिया में कौन किसी को सुनता है, सब सुनाना चाहते हैं। अगर आपने ये स्किल सीख ली, अगर आपने ये स्किल लर्न करी, आप अपने सोसाइटी में, अपनी दोस्ती में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कोई होता है जिसके पास आदमी जाकर अपना दिल खोल के रख देता है, वैसे व्यक्ति आप बनिए, आपकी सोसाइटी में नाम, सम्मान, इज्जत बहुत बढ़ जाती है। दूसरी चीज, जब आप चुप रहते हैं बहुत समय तक और उसके बाद जब आप बोलना शुरू करते हैं, ladies and gentleman, it will carry more weight and influence. आपकी बातों में वजन होता है, आपकी बात को ध्यान से सुना जाता है। The more you speak, the more ordinary you appear. जितना ज्यादा आप बोलते हैं उतने ऑर्डिनरी लगते हैं। The less you speak, the more uncommon you will appear. जितना कम बोलते हैं उतने अनकॉमन लगते हैं। सुनने का, silence का तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं आपको, you will able to read people. आप लोगों को रीड करना सीख सकते हैं। जब आप चुप बैठते हैं और सामने वाला बोलता है तो आप ध्यान से उसको वॉच कर सकते हैं, उसके शब्दों में उसके मन की बात झलक जाती है, वो अंदर से क्या सोच रहा है आपके बारे में, क्या चाह रहा है, क्या बोलना चाह रहा है। अगर आप चुप रहते हैं तो आप सब समझ सकते हैं चुप रहकर। सबसे इंपॉर्टेंट बात बताऊं आपको, you won't sound stupid. आप चुप रहते हैं ना जब, तो आप स्टूपिड साउंड नहीं करते, क्योंकि होता क्या है कभी कभी, the more you speak the more you put yourself at the risk of saying something stupid. ज्यादा बोलते हैं तो कुछ ना कुछ मुंह से ऐसा निकल ही जाता है जो आवश्यक ही नहीं था। और एक पुरानी लाइन है, when it is not important it is important not to say. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, दोहरा देता हूं, when it is not important it is important not to say. अगर जरूरी नहीं है तो यह जरूरी है कि ना कहा जाए।
साथियों, चुप रहने के अनेक अनेक फायदे हैं। मैं आपको आज बता देना चाहता हूं कि अगर आपने ये स्किल डेवलप करी चुप रहने की, ये एक तरह का मेडिटेशन भी है साथियों। पहले पहले लोग पूरे पूरे दिन का व्रत लेते थे, जिसको मौन व्रत कहा जाता था। कुछ साधु सन्यासी एक एक महीने के मौन व्रत पे रहते थे, लेकिन विडंबना देखिए आज की डेट में कोई चुप नहीं रहना चाहता, हर आदमी बोलना चाहता है। अगर ये स्किल आपने डेवलप करी, अगर ये स्किल आपने सीखी, आप इस दुनिया में एक अलग मकाम हासिल कर सकते हैं। और सेल्स की दुनिया में मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि selling take place with the words, but buying always take place in the silence. आज का वीडियो हर उस व्यक्ति तक पहुंचाइए जिसको आपको लगता है कि सारा बोलता बहुत है। ये वीडियो सर्कुलेट करिए पूरे हिंदुस्तान में, ताकि हर व्यक्ति silence की पावर समझ सके और ज़्यादा बोलने से होने वाले नुकसानों को समझ सके। यूट्यूब का चैनल हमारा सब्सक्राइब ज़रूर करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। अगले किसी शानदार वीडियो के साथ फिर आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक अपने स्वास्थ्य का, अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखिए। Wish you all the very best you. Thank you so much. जय हिंद।